Hello Friends, मैं Abhishek Joshi, electrical engineering Birla group of companies. दोस्तों आज हम लोग बात करेंगे Transformer के Transformation ratio के बारे में। आज मैं आपको बताऊंगा कि Transformer Ratio का मतलब क्या होता है, Transformation ratio से हमें कौन कौन सी चीज़ें पता चलती है। प्रैक्टिकली जब इंडस्ट्रीज़ में आप Transformer की एनालिसिस करते हैं तो किस तरीके से Transformation ratio आपको हेल्प करता है चीज़ों को सॉर्ट आउट करने में, ये आज मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में। तो दोस्तों बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं। देखिए, Transformer का जो Transformation ratio होता है ये बेसिकली आपको वोल्टेज, करंट और नंबर ऑफ टर्न्स के बारे में आपस में क्या रिलेशनशिप है ये बताता है। मतलब किसी भी एक पर्टिकुलर Transformer का वोल्टेज, करंट और नंबर ऑफ टर्न्स, जो वाइंडिंग हमने बाउंड की है उसके नंबर ऑफ टर्न्स के बारे में रिलेशनशिप ये Transformation ratio डिफाइन करता है। तो जो Transformation ratio है वो हर Transformer के लिए स्टैंडर्ड होता है और इससे आप एक ही इस इक्वेशन से आप नंबर ऑफ टर्न्स को, वोल्टेज को और करंट को, इन तीनों को ही साइमल्टेनियसली एनालाइज कर सकते हैं। अभी कुछ दिन पहले दोस्तों हमने वेक्टर ग्रुप के बारे में बात की थी। तो जिस तरीके से एक सिंगल वेक्टर ग्रुप आपको Transformer के हाई वोल्टेज वाइंडिंग और लो वोल्टेज वाइंडिंग के कॉन्फ़िगरेशन के बारे में बताता है कि आपका जो Transformer है ये स्टार स्टार कनेक्टेड है, स्टार डेल्टा कनेक्टेड है, डेल्टा स्टार कनेक्टेड है या डेल्टा डेल्टा कनेक्टेड है, ये सिर्फ एक वेक्टर ग्रुप को देखकर आप बता सकते हैं। वैसे ही अगर आपको Transformer का Transformation ratio पता हो तो उसके वोल्टेज को बढ़ाने से करंट बढ़ेगा कि कम होगा, वोल्टेज जिस साइड ज़्यादा है, जो हाई वोल्टेज साइड है, वहाँ नंबर ऑफ टर्न्स ज़्यादा है कि कम है। अगर आप मान लीजिए आप डिज़ाइनिंग लेवल पर है, अगर आप ऐसे किसी कंपनी में काम करते हैं जहाँ Transformer की मैन्युफैक्चरिंग की जाती है, तो नंबर ऑफ टर्न्स बढ़ाने से वोल्टेज बढ़ेगा कि कम होगा, ये सारी चीज़ें आप एनालिसिस कर सकते हैं Transformation ratio का यूज़ करके। तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं कि Transformation ratio बोलते किसको है। तो देखिए V2 by V1 equals to N2 by N1 equals to I1 by I2, ये Transformation ratio है और ये सभी Transformer के लिए स्टैंडर्ड रहता है। ये एक स्टैंडर्ड फॉर्मूला है, एक स्टैंडर्ड रेशियो है। अब इसमें सबसे पहले आपको ध्यान देने वाली बात यह है कि वोल्टेज और नंबर ऑफ टर्न्स का प्रोपोर्शन तो सेम रखा है, यानी कि V2 by V1 equals to N2 by N1 है। पर जब हम लोग करंट की बात करते हैं तो करंट I1 by I2 हो जाता है, यानी कि करंट की प्रोपोर्शनलिटी वोल्टेज की प्रोपोर्शनलिटी से अलग है, ये सेम नहीं है। ये पहली चीज़ है जो इस रेशियो में आपको ध्यान देनी चाहिए। तो दोस्तों जिन लोगों को ये डाउट रहता है कि वोल्टेज बढ़ाने से करंट बढ़ता है कि कम होता है, इस Transformation ratio को देखकर आपका वो डाउट भी क्लियर हो जाता है। देखिए V2 by V1 equals to I1 by I2 है, इससे हमें ये क्लियर पता चलता है कि जहां वोल्टेज ज़्यादा है वहां करंट का मैग्नीट्यूड कम है। तो वोल्टेज और करंट हमेशा इन्वर्स प्रोपोर्शनलिटी में होते हैं। Transformation ratio से सबसे पहली चीज़ जो आपको समझनी चाहिए वो ये है। देखिए वैसे तो वोल्टेज बढ़ाने से करंट बढ़ता है कि कम होता है, इस पर मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाया है जिस पर मैंने कैलकुलेट करके बताया है कि वोल्टेज को बढ़ाने से करंट बढ़ता है कि कम होता है। उस वीडियो के लिंक मैं आपको आई बटन में दे दूंगा, वहां जाके आप कैलकुलेशन मोड पे भी आप देख सकते हैं कि ये किस तरीके से काम करता है। पर अगर हम Transformation ratio की बात करें तो इसमें से भी आपको ये पता चलता है कि वोल्टेज अगर आप बढ़ाते हैं तो करंट का मैग्नीट्यूड कम होता है। या तो आप इसे इस तरीके से भी बोल सकते हैं कि ट्रांसफार्मर की जो हाई वोल्टेज साइड है वहाँ करंट का मैग्नीट्यूड कम है, क्योंकि V2 by V1 equals to I1 by I2 हुआ है। अब दोस्तों बात आती है इसके नंबर ऑफ टर्न्स की। तो देखिए V2 by V1 equals to N2 by N1 है। इसका मतलब ये है कि नंबर ऑफ टर्न्स और आपका वोल्टेज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। ट्रांसफार्मर के जिस side high voltage winding bound है, यानी कि आपके ट्रांसफार्मर की जो हाई वोल्टेज साइड है वहाँ नंबर ऑफ टर्न्स भी ज़्यादा होंगे। जब आप नए नए इंडस्ट्रीज़ में जाते हैं तो बहुत बार एक ट्रांसफार्मर के सामने अगर आप खड़े हैं, कोई काम चल रहा है, तो आपके सीनियर आपसे ये पूछते हैं कि इसमें नंबर ऑफ टर्न्स कहाँ ज़्यादा होंगे और कहाँ कम होंगे। अब ट्रांसफार्मर को जब आप बाहर से देखेंगे तो आपको सिर्फ एक टैंक दिखाई देगा, आपको उसकी वाइंडिंग दिखाई नहीं देगी। ऐसे में जो चीज़ आपके पास अवेलेबल होगी वो होगा ट्रांसफार्मर का वोल्टेज रेशियो। तो मान लीजिए ट्रांसफार्मर का वोल्टेज रेशियो अगर 66 kV by 11 kV है, तो आपको सिर्फ ये पता है कि ये हाई वोल्टेज साइड जो है वो 66 kV है और लो वोल्टेज साइड 11 kV है। पर अगर आपसे कोई ये पूछे कि नंबर ऑफ टर्न्स किस साइड ज़्यादा होंगे और किस साइड कम होंगे, तो आपको Transformation ratio की हेल्प लेकर आप ये इसका आंसर इजीली दे सकते हैं। देखिए 66 kV by 11 kV का ट्रांसफार्मर है, तो जो हाई वोल्टेज साइड है वहाँ नंबर ऑफ टर्न्स ज़्यादा होंगे, क्योंकि Transformation ratio बोलता है V2 by V1 equals to N2 by N1। तो जो हाई वोल्टेज साइड है वहाँ नंबर ऑफ टर्न्स भी ज़्यादा होंगे और जो लो वोल्टेज साइड है वहाँ नंबर ऑफ टर्न्स कम होंगे। ध्यान देने वाली बात यह है कि नंबर ऑफ टर्न्स बढ़ाने से ट्रांसफार्मर का वोल्टेज बढ़ता है और ट्रांसफार्मर का वोल्टेज जिस साइड बढ़ेगा उस साइड उसके करंट का मैग्नीट्यूड कम होगा। तो इस तरीके से जो Transformation ratio है वो आपको इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है कि एक ट्रांसफार्मर के वोल्टेज, करंट और नंबर ऑफ टर्न्स, इन तीनों का आपस में रिलेशनशिप क्या है। तो दोस्तों ये टॉपिक बहुत बेसिक लेवल का था, लेकिन ये बहुत ही अच्छी अंडरस्टैंडिंग है कि Transformation ratio की आपको एनालिसिस करना कितने अच्छे से आता है। बहुत सारे लोगों को ये रेशियो तो पता है, एग्जाम में वो ये रेशियो ज़रूर लिख देते हैं, लेकिन अगर उन्हें एक ट्रांसफार्मर के सामने खड़े करके पूछा जाए कि किस साइड नंबर ऑफ टर्न्स ज़्यादा होंगे, तो उन्हें इस चीज़ को अप्लाई करने में प्रॉब्लम होती है और इंडस्ट्रीज़ में आपको एप्लीकेशन ही शो करनी है। तो दोस्तों ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं आपसे मिलता हूँ कल ऐसे एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक अपना ध्यान रखिए। Good bye.